नमस्कार मैं हूँ आपके साथ गौरव राजेलर बुल्टेन की शुरुआत करते हैं मोहाली और पंचकुला में सौमवार को टेक्सी नहीं चल रही हैं बता दें कि कैव यूनियन की तरफ से हर्टाल की गई है चंडिगड की सेक्टर सत्रा परेर ग्राउंड के सामने सारे टेक्सी ड्राइवर जो है अपनी गाडियों सहे जुटे हैं वहीं ओटो चालक भी उनके पक्ष में आ गए हैं दोपहर में उनकी गवर्नर हाउस की तरफ से मोर्चा जो है मार्च निकालने की यूजना है और वो नई एग्रिगेटर नीती लागू करने और रेट डिवीजन को लेकर जो है रेट रिवीजन करने की मांग कर रहे हैं हाला के चंडिगड पुलिस की तरफ से पुखता इंतिजाम किये गए है पहले अब जब आप पीशे कवर करने आये थे तब आपने देखा था कि रातो रात गवर्नर साब सिगनेचर करके और अपना रिजाइन देते हैं पिर एक नए गवर्नर साब आ जाते हैं अभी उन्होंनों अच्छे से चार्ज समाला नहीं है और फिर से वो बिमार चल रहे हैं कभी स्टाब नहीं पूरा है कभी कुछ है तो पीछे तो चलो चलान थोड़े कम कर दिये थे आज अगर हम उटो लेकर के अपने परिवार को अपनी घरवाली को या अपने रिस्तेदार को दवाई तक दिलवाने जा रहे हैं या खाली उटो लेकर जा रहे हैं तो पच्छिस पच्छिस हैयार रपे के हमारे चलान हो कवर कीरतपूर USAIP से है जहां जिला पुलिस प्रमुख निर्देशा नुसार थाने की पुलिस ने हिमाचल पुलिस के साथ सायूखत रूपھ से आनंदपुर साहिव गाउं में रास्ट्री राजमार्क के टोल प्लाजा के पास आउप्रेशन कासों के तहट एक सायुक्त अंतरराज्जिय नाका इस्थापित किया नाके का निरिक्षर करने के लिए डियस्थापित करने का एक मात्र उद्देश किसी भी प्रकार के उपद्रवी लोगों या किसी भी प्रकार के मादक पदार्थों की तसकरी आदि को रोकना है जिसके कारण ये चेकपॉइंट लगाए गए हैं जिसकी हिमाच्छल से गहन ज्वात चल रही है वहीं उनके दस्तावेजों की भी जो है सघन जाच की जा रही है आपको बता दे कि उन्होंने कहा कि ये अंतराज्जी सड़के पूरिज जिले में चल रही है कि अपरेशन कैसो सेवन चल दा प्याज एदिवें चिंट स्टेट बॉर्डर जड़े हुंदेया पर सील कर दे हैं ते दोनों जॉइंट हिमाचल पुलिस ते नाव साटे जड़े हुंदेया कोई भी माडा अंसर या कोई भी कोई कांट्रा बैंड होर भी कोई ठाल पाउन लेगे किता जांदा ते जो भी कोई रिकवरी बगारा ये जो भी प्राफ्टी होगी था नों दो बज़े इसी तास देंगे किसे किसे लागते लगे हो जमया प्राइब इस सारे बॉडर हिमाचल रोपड़ देविज जड़े नाजपुर साप निवीजिन देविज देविज जड़े दोए बॉडर है गया जड़े मेन इकते है जित्थे आपका खड़े है गड़ा मौड़ा दे दूसरा कॉलागा ट ये बच्ची ने एक बेटे को जन दिया है पता चला कि बच्ची की शादी उसके माता पिता ने 21 वर्षिय युवक के साथ सहमती से की थी जिसके चलते सिविल हॉस्पीटल मानसा ने लड़की के परिवार के सदस्यों से एफ़ी डेविट लेकर डिलिवरी करा दी इसके अब भी ब्रादर और इनके मतलब आपको पता ही आज कल हैं ना सब कर रहे हैं तो इसलिए हमने रजामंदीना फैमिली ने इसकी ममें और हमने रजामंदीने इसकी इन दोनों की महर्ज करवाज़ तो नहीं लगे नहीं किसमा कंदरा साथ यह लोगे इसकी जिए परोना साथ पर आपको पर आपको पर आपको प्रादर ना मुझा कर दोना सब्सक्राइब ने इसकी मैं जाड़ नबर बारा मांसा जी पेशना अंदाजां उमर दी 15 साल बीए गी एक एक आपको एक ते इलाज पहले चलता सीगा साकारी ऑस्पिटल दे वीची नहीं तो दर्दानाल इस पूरे मामले को लेकर तलबंडी साबों के डीएस पी विनीत सिंगला ने मामले का प्लासा करते हुए पूरे घटना करम की जानकारी दी फिलहाल पूरे मामले को लेकर पुलिस ने जाच शुरू कर दी है पेंड बंगी निहा असिंग वाला विखे एक व्यक्ति दे कतल दा मामला समणे आया सी जिस विच पहला एए इंफॉर्मेशन आई सी कि का राय चूर्नल हत्तों पाई हून कारण उस दी मौत होगी पर इंवेस्टिकेशन करन तो बात ए समणे आया है कि मनवाले विक्ति दा मारनवाले विक्ति दे परिवार नन नजायत संबंद सी जिसका रिक्ते हैं कतल होगी है अधर पंजाब सिविल मेडिकल सर्विसेज एसोशिएशन ने अपनी लंबी समय से लंबित मांगों को लेकर हर्ताल शूरू कर दी है जिसके कारण सिविल अस्पताल में मरीजों को इलाज के लिए परिशानी का सामना करना पड़ रहा है पंजाब सिविल मेडिकल सर्विसेज एसोशिशन ने 9 सितंबर से 94 विरोध रनीती को गोशना की जो सरकार द्वारा सुनिशित करियर प्रगती और सुरक्षा के संबंद में उनके लंबे समय से लंबित मांगों को संबोधित करने में विफल रहने के जवाब में शुरू हो वादा दिन ओपीडी जो है बंद रही यह तस्वीर आपके सामने मरिज जिससे लगाता रहा है परिशान होते हुए नजर आए मांगों को लेकर जो है डॉक्टरों ने चारड़ बद्ध तरीके से अधिया एसीपी नो लाके जड़ी अश्योड कैरियर प्रोग्राम डॉक्टर्स ली पहले स्कीम सी चार साला नौ साला भी अप्वेनल केंदे सी जेते अंडर सान्नों जड़ी अ मलब तरक्की मिल दी सी हार चार साला नौ साला थे अगवे ऐसी अगवे उन सबस्क्रापिश कीम सी तिक में मांगे रहे है साथी नो कापी देर तो रही है साथी में मांग़ पर आयत अप जड़ी पूरी नी हो पाई । । । । । । । । । पर तोई होजे तक फूबफल नहीं है इसलिए जडियो पेडी बांद गिती गई है अची हजे 11 तक आच तो 11 वज़े तक बांद गिती बांद किती है बाकी जडियो सारी है सहवामा चाल रही है हन ताकि मरिज्जानू कोई परिशानी ना होगे इस ट्राइग्रा में नहीं सिगा कि काफी लंबे समय तो अप्राक्सिमेरली फोर येर्स तो कोई भी डॉक्टर्जा बाकी स्टाब्जी जूद्में नहीं होई जेदे करके काफी समय तो सेट सेवामा दे वेचे बहुत ज़गा प्रवाब्त हुएं असी भी लोकारों नहीं सेवामा दे बारे जिनियों से दे सक दिया हैं तो इस करके काफी दिल तो मांग सीगी कि सचाब्दी पर दिगिती जावें उदर जालंदर के सिविल अस्पताल में PCMS डॉक्टर की तरफ से OPD बंद रखी गई डॉक्टरों का कहना है कि उनकी मागों की तरफ से सरकार ध्यान नहीं दे रही है इसलिए उन्हें बार बार हड़ताल पर जाना पड़ रहा है शनवार देशाम सरकार की तरफ से डॉक्टरों को मनाने के लिए आश्वासनों से भरा खत जारी किया गया था सरकार से भरोसा मिलने के बाद डॉक्टरों ने स्ट्राइक वापस तो नहीं ली लेकिन उसे तीन चर्ड़ों में बाट दिया अब सरकारी अस्पतालों में दुपहर 11 बजे तक OPD नहीं चलेंगी और पंजाब सिविल मेडिकल सर्विसेस एसोसियेशन ने सरकार के भरोसे के बाद भी हड़ताल पर जाने का फैसला किया है 11 सितंबर को डॉक्टर और सरकार के बीच बैठक भी होने वाली है एसोसियेशन अस्पताल में डॉक्टर और मेडिकल स्टाफ की सुरक्षा और नियमित रूप से वेतन बड़ोत्री के आदेश चारी करने को लेकर ये आंदुलन कर रही है सरकार आस्वासन लगातार दे रही है ये डॉक्टरों का कहना है लेकि इने मांगों पर ध्यान नहीं दिया जा रहा है जिसको लेकर डॉक्टरों ने सरकार की अस्वासन को एक्सेप्ट तो नहीं किया लेकिन अपने इस प्रदर्शन को अंदुलन को तीन चर्णों में बाढ़ दिया जिसमें कि OPD के अगर बात करें तो OPD सुबह 11 बजे तक बंद रहे सारे एसोसियेशन में आज डॉक्टर्स एसोसियेशन की से जो पन्याद किया उन्होंने आज की स्ट्राइक कॉल की है उसके चार मुख़्े डिमांड्स है जो फर्स्ट डिमांड है वो आप सब को जैसे पता ही है कि लास्ट काइम जो फिलकता में रेफ हुआ है डॉक्टर्स का और उसके बार उसका मुख़्े हुआ है उसके रियाक्शन में और उसके पहले भी उससे जो कुछ डॉक्टर्स के साथ कान जी पीसे में से ओलोवर पंजाब लॉक्टर्स ट्राइक को शित्किती गई है असी अपनिया मंगा रखियाने सरकार सामने नो स्क्यूरिटी नो वर्क लोसी की नो वर्क साथ तिन चार में मुद्धे ने जो के जिन्ना करके सी अख्री लराई अलाट रहे है एक गाल्य करीए कि स्कोर्टी नी पहला भी जड़ा का डेड़ा रख्रावलों पकास्ट कितना गया सी जोंसाल पहला उन्हें पाड़ी एससाब ने क्या सिकानों सिक्टर्स के देमागे सेक्यूरिटी में तेम्प्ररी स्कूर्टी बदी सी चारपंज अधर बनाला के विदानसवा क्षेत्र महलकला के गाउं में एक दिमागी बीमार बेटे ने अपने पिता और भाई पर जानलेवा हमला कर दिया हमले में 65 साल के पिता और की जो है बेरहमी से हत्या कर दी गई और भाई भी गंभी रूप से गायल हो गया जिसे डेम सी लुध्याना रेफर किया गया है वहीं मामले को लेकर S.H.O. कमल जीत ने बताया कि हत्या रोपी अमंदीप सिहें मांसिक रूप से बीमार है जिसका धनोला में मांसिक इलाज भी चल रहा है और उसे ज़दातर समय एक घर में ही जखा जाता था आरोपी बेटे ने अपने पिता के सिर पर लकडी के डंडे से कई बार कर बेरहमी से हत्या कर दी और अपने भाई को भी गंभी रूप से घायल कर दिया वहीं मृतक के बेटे के बयानों के आधार पर अमंदीप सिहें के खिलाफ हत्या का मामला तर्च कर लिया गया है और आ तो दिमागी बीमार बताया जा रहा है आरोपी पता की बेरहमी से हत्या करती कई दिमागी बीमार बताया जा रहा है जिसके बाद बड़े बेटे की ने जो जिस तरीके से सूचना दी पुलिस को उसके आधार पर आगी की कारवाई की जा रही है तो भरनाला से ये ख़वर है जहांपर पिता की बेरहमी से डंडे मार कर जो है अपने बेटे ने ही हत्या करती और पिता की बेरहमी की हत्या से जो है पुलिस प्रशासन जो है लगाता जाच पर्टाल कर रहा है कि अधिन 112 अधिये कंप्लेंट आई सी भी चुहान की कलाएंक पेंड़ बेन नहीं जो थे एक दमगी तोर ते ठीक निया जा अधा नौहेगा अमन्दीप उन्हें अपने प्योदे थे अपने प्रादे स्टामारियाने उत्ते उन्हों एंप्लोस दे इंत्याम करके बना लेटे जीता उस्तों ने वाद रैफर करता फ्रीज कोड़ दा फ्रीज कोड़ उधर फादर सी का मकर सेंग उधी डेथ होगी है मुक्तसर की अनीता ने अपने परवार के आर्थित तंगी से लड़ने के लिए बेसन बनाना और बेचना शुरू किया ख़बर श्री मुक्तसर साहिब के आदर्श महले की रहने वाली अनीतरानी और उनके पती का जब एकसिडेंट हुआ और तो उन्हें लगा कि अब उनके परवार की आजिवका कैसे चलेगी लेकिन अनीता ने भी अपने पती के काम को अपना कर अपने परवार का भरन पोशन किया पिंणी बनाने के काम में आसपास रहने वाली छएन महलाय भी शामिल हो गई अपने परवार की आरतिक तगी दूर कर ली हमारे टीम मुक्तसर पहूंची और लोगों से इस महला के घर जाने का रास्ता पूछा तो लोगों ने कहा कि हमें पिंणी आवाली के घर जाना है पिन्या बनान दी शुरुवात क्यों भी सिरो उच्षेत की तर नाल नाल में बना लगी पाँचेह अखचिदेंट होगी, तो पिन्या बना लगी नाल पांसा पूर्गिया नाल लाया शुरुआती दोर्वेज तो अनुपे चनुतियां नहीं हों कि तुसी भर्याणी दी पाशा वक्री ये इदर पंजाब नहीं जी आई नहीं है पहला मनुप में हम देशी पंजाब के समझे बात से होड़ी ओड़ी शिखिया जी जी मेरा नमन्का रही है मैं सेरी मुकसर साइब आदाश में ची रहना लिया मैं पिनिया में काम कर दिया की हलाद सीगे ज़र तो में इदर लेपस तदा वेजां के अपने इना दिना आई जी मेरा हजबाई नो मुनी मी कर दे मन दीचे मनीशा जी तुसी अनिता जी ना पिनिया मुना दा काम कर दे ओ तो किने समय तो कर देओ ते की बेनिफिट उठ रहता है हां जी एना नार सानु काम कर दे छे साथ साल हो गया जी वदिया सानु वेनिफिट होई हैं दे अभी आफ दा मीने ले गुजारा से वदिया कर सकते हैं कर बार वदिया चल दे किनना पड़े ओ दे की गौर्मेंट जोड़ों ने ट्राई कीता को मैं दस पड़ी है जी गौर्मेंट जोड़ा ता फार्म गेरत पर रहे है जी पर कोई ओ नहीं हैगा क्योंको आज कल जर जर सरकार दे हाला आते भी लोग की सारे हैं फिर यह अंदे वद्द पड़े होई कि दस पड़े अंतनों उपरी तो नहीं पता कि थो नहीं है सोशल मीडिया पर एक वीडियो वाइरल हो रहा है जिसमें एक शेर पेटरल पंप पर घुमता दिखाई दे रहा है यह वीडियो गाउं पीर जियन इलाके की बताई जा रही है थाना बडाली आला सिहं के मुख अमरदीप सिहं ने बताया कि उनकी तरफ से उनकी मौका देखा गया है वीडियो इस जगह की नहीं बलकि किसी और ही इलाके की है उन्होंने बताया कि लोगों को ढरने की जरूत नहीं है परड़न पंप के मालिक बिक्रम वीर्ट सुझें का कहना है कि यह वीडियो सरासर फेक है इस इतना हुने दी सेंट की जिरा है जाब सोचल मीडिया दो के वीडियो वाइरल हो रही है नहीं देरा पॉम्प पीर जयन लेके नीचे आ रहा ते उटे खुड़ है घर आप देशेर राज अब समय कुण्डा देख रहा है ज़िए एंटर कार्व भी जया आले द्वारे पेड दिखे गे निस पंपदे विच ओपेड नी हे गेगी एधिया अपनी भी अम शीन नाम शीन ने जिए जिदे रही तेर पाया जान रही ओना दी ओना दिया ने लोगला के इस मुझीन पे सांटर चेमे ओना दिया शाइट को नाले मोर ओवर जिड़े औरे पांपटे के करेंदे में या मालग ने होना के नाल गल्बिक और ज़िए ज़िए उन्दर फरीद कोट पुलिस द्वारा साइकलिंग मेराथन का आईजन किया गया ये साइकलिंग मेराथन टी पॉइंट टेहना से शुरू होकर गाओं चंदबाजा पुलत से होते हुए टी पॉइंट टेहना पर समापत हुई इस दौरान लगवग 24 किलो मीटर का रूट ते किया गया था इसरेली को एस्पी बलजीत सिहने हरी जंडी दिखा कर रवाना किया वहीं इस मौके पर एस्पी बलजीत सिहने कहा कि साइकलिंग मेराथन मिशन निशे के तहत निशे के खिलाफ लड़ाई में एक और कदम है इस साइकलिंग मेराथन में हर उम्र के लोगों ने हिस्सा लिया इस मेराथन में परवार के सबस्द से छात्र युवा और बुजरुग सभी ने भाग लिया साथ युनों ने का कि साइकल चलाने जैसी गतिविदी नके वशारे रेक फिटनिस के लिए फायदे मन्द है बलकि यह एक मजबूत शंदेश भी देती हैं नशे से दूर रहना हमारे स्वास्ता और भविश्य के लिए महत्पूर है अज़ा इस पागल है यह सपासे लग रहा है यह सब्सक्राइब कर रहे हैं यह कि बया लुट शुरूरां नशे में पागला है एज डिए लिए घर मन्द उत्षाना सारा पागले हां यह लिए नियु असी घर के देए और लोकाँ जागरे तकर रहे है तरही किलो मेटर दी आफ तो सो तो फिर इचे आपके पॉंट अरे जारे हुआ जागर पाला एंगा में वेडित आपके शारे पागले तो अच्छे की रगदेख लाफ एक जागुता फिलांदा जापूली स्दा कम जो चल रहे है उदे विच ओए साइकल मैराथन प्राइल जा रही है साधेकूल फीज़ी कोट तो साइकलिंग ग्रूप पूर्ठ कुपूरा थोव्य साइकल ग्रूप पूर्मिंदर जी आपको किसले लबा मुक्सर तो डोक्ता हरभक वान जी दा ग्रूप ट क्रीवन से कुछ तो चुछ से तकरींटर तेंट करीव कारें फंदरा केलोमेटर प्लस ता जड़ा रान थे कित्ता मुदर जीरा कपूर में लोहगर क्षितर में एक घर में डिलिवरी देने गए डिलिवरी बॉय को घर के दरवाजे के बाहर लगी घंटी बजानी महंगी पड़ गई तरसल घर के दरवाजे के बाहर लगी गंटी पर लिखा हुआ था कि बेल ना बजाएं लेकिन डिलिवरी देने आये डिलिवरी बॉय ने बेल बजाई तो घर की पहली मंजिल पर रहते किराएदार आते ही बेल बजाने को लेकर जगडा शुरू कर दिया और देखते ही देखत बात हाता पाई तक पहुँच गई जिसके बाद छखड़ा इतना ज्यादा हो गया किराएदार ने डिलिवरी बॉय पर चाकू से हमला कर दिया और चाकू यूबक के हाथ के आर पार हो गया जिसके बाद डिलिवरी बॉय ने अपने साथियों को बलाया और हंगामा बढ़ जिसकी जानकारी मिलते ही पुलिस मौके पर पहुँची और गाहल डिलिवरी बॉय को इलाज के लिए अस्पताल भेज़ा दिया गया और वहीं पुलिस द्वारा किसी भी वेक्ति को फिलहाल गरफतार नहीं किया गया है और हमलावर फरार बताया जा रहा है कि अधरी बॉय आया है कि उन्हाने बेल मारती ओपर अला क्रायदार उन्हें थपड़ मारता एफर दो तेंजे नहीं कठे होगे बिभी हुआए इस अंकल कहां लगे विच अलमाभी मंगलें तो ओं भी माभी मंगन चलेगा उपर इनाम से इसी मुंडे नुचे नहीं अधरी नाम मारता पर उन्हें थले ले आंदा मुझने भू थले आजा हुँआ आगानियों यह हो दो दा ए रोला एक विच्छा ने वारे चाकु अधर उपर एजिक अधरी नहीं कि ना अबरा कि गल्लगी होई हैं अधरी ज़िए अनकल ने जड़े मकानमाल को ना क्या किय करने भूद करते ऊप उन्हें ने बॉले शागे सब्सक्राइब गल्लगी होई होगल तक विच्काु आख निक्ता को ना क्भी गल्लगी होोदेरा मगली मकानमाल करण मेर्07 कवल ून्हें ने अधरू कहरो जात ओकर जिक कि यह व्त ताम मने सवे पहलोगा च्छारी यह उत्वाने चाकूले आगे जाको मारता देखो बार होगया यहां तो मैं अधिक्वारी आप तो मैं धार आप यह आप अर्शा अधिया ने टेड़ वे चजी मेरे पर उन्दर चेट अधिया फेकर रहा था था जा पुद्धर देखत अधिया प्रता है अंधर जे अधिया फिलहाल बुलिटिन में इतना ही नमस्कार